कवरेज यूपी में अब तक कितना प्रतिश्रत मतदान हो चुका है वो सबसे पहले आपको बता देते हैं 49.55 फीसदी मतदान हुआ है 12 बंकी की बात करें तो सबसे जादा यहाँ पर 44.77 फीसदी मतदान हो कया है बात लखनकी करें तो सबसे कम यहाँ पर मददान प्रतिश्चत साबने आया हमेठी में 38.2 फीसदी मददान हुआ बांदा में 40.2 फीसदी मददान हुआ फैजबाद में 40.77 फीसदी मददान फतेपुर में 49.85 फीसदी मददान हुआ है इसके अलावा गोंडा की बात करें तो यहाँ पर 36.6 फीसदी मददान हुआ है और हमेरपुर में 40.7 फीसदी मददान यह देखिए आप सिल्चिनवार तरीके से एक बज़े तक का मददान प्रतिशन आपकी स्क्रीन पर आगया है और आप देख सकते हैं कि एक बज़े तक कितना फीसदी मददान हुआ है जहासी की बात करें तो जहासी कभी हमने आपको बताया 43.6 फीसदी कोशामबी में 36.25 फीसदी मददान हुआ है और इसके साथ ये बारबंकी का भी आपकी स्क्रीन पर आ गया है बारबंकी में भी और देखिए बांदा में भी 40.2 पीसदी मतदान अब तक यहाँ पर हुआ है तो आप तक का मतदान प्रतिशत आपकी स्क्रीन पर आ गया है एक बजे तक का ये मतदान प्रतिशत है बहुत ज 49.4 फीसदी मतदान लखनों में 33.5 फीसदी मतदान अब तक हुआ है और धीरे धीरे ये मतदान प्रतिश्रा धवी शाम के वक्त और बढ़ेगा चार बज़े के बाद दोबारा से वोटिंग के रफ्तार बढ़ जाती है जैसे ही थोड़ा सा गर्मी कम होती है थोड़ा सा धू कम होती है तो एक बार फिर से मतदाता पहुचते हैं जालोन में 49.5 फीसदी मतदान और ये वोटिंग परसेंटेज एक बज़े तक का हम आपको बता रहे हैं तो अब इसके बाद तीन बज़े तक का वोटिंग परसेंटेज क्या कहता है वो भी आपको बताएंगे फिलाल य कुछ सेलिब्रिटीज भी हैं, कुछ नेता हैं, अभी नेता हैं जो वोट डालने के लिए पहुचे अनूब जलोटा, सुनिल शेटी, अनिल कपोर, इन सभी ने भी मतदान किया है, अपने वोट का इस्तेमाल किया है, राजकुमार राव, अक्षे कुमार भी, भारत की प्रेक्ता मिलने के बाद पहली बार उन्होंने वोट डाला नेहा धूपिया को देख सकते हैं आप तो तमाम यी सेलिब्रिटीज आप देखिए जोनोंने वोट डाला है अपने अपने लोकसभाक्षित्र में पहुंचकर अपने मत का इस्तेमाल किया चलिए सीधा रूख करते हैं हमारे सयोगी अमारसा जुड़ चुके हैं अमिद गंजु जालौन से हमारसा जुड़ गए हैं कौशामबी से सरवेश दुबे अमारसा जुड़ गए हैं सबसे पहले अमेद गंजु का परते हुए जालॉन से हमारे साथ जुड़े हुए हैं अमेद हम देख रहे हैं कि गर्मी बहुत जादा है लेकिन वोटर्स में उत्सा कम नहीं है आपके पीछी पिंक बूत भी मुझे दिखाई दे रहा है कही न कहीं मतदाताओं को जागरू कर सब्सक्राइब मतदान इस वक्त देखे शीरम जी मैं आपको बताना चाहूंगा इस वक्त हम लोग एक स्कूल में पब्लिक स्कूल में यह तो पिंक बूत है पहली बात तो आप देख सकते हैं कि इसको पिंक मॉडल दो अलनलक सेक्शन में बनाया गया है इसको पूरा बंट रही है जमीन से गर्मी निकल रही है और उसके बीच भी वोटरों का कहीं से भी जोश कम होता नहीं दिख रहा है दो दो तिन तिन चारचर करके आ रहे हैं जिस सेंटर पर हम खड़े हैं यहां दो हजार पिचासी करीब वोटर है और इसमें अभी तक लगभग एक हजार के आसपास वोट कास्ट कर चुके हैं अब पिछले ढ़ाई घंटे के अगर बात की जाए या सबादो घंटे से अभी लोगों का आना थोड़ा कम हुआ है क्योंकि देखे गरम हवा लपट चल रही है एक बंदेल खंड गर्मी के लिए माना जाता है तप रही धरती और ऐसे मे यहां सिर्फ 39.something ता लेकिन जो हमारे पास अभी इन सेंटर्स को लेकर आ रहा है कहीं 42 है कहीं 44 है अगर हम कौश की बात करें तो 43.6 है अगर हम बात करें मादवगट की तो 44.7 है हम बात करें कालपी की तो 43.8 है हम बात करें जालों की तो 40 देखे एक एक करके देखे वोटर करें जिसे करें heat waves यहां चल रही है और देखा जा सकता है कि माथ्य का पसीना इस बात को बता रहा है और हवा जो चल रही गरम बता रहा है कि गरमी कितनी इस वक्त जालों में है तप रहा है यह जालों लेकिन लोग वोट कास्ट करने आ रहे हैं और हम बार बार अपील कर र बिल्कुल आप तस्वीर भी दिखा रहे हैं और वाकई जो लू इस वक्त चल रही है वो परिशानी का सबब कहीं न कहीं बर रही है और यूपी के कई जिलों में ये अलर्ण भी जारी किया गया है मौसम विभाग की तरफ से कि हीट वेव से बचे अपना पानी अपना तमाम चीजे लेकर ही घरों से बाहर निकलिएगा कौशामी से सरवेश भी हमेरसा जुड़े हुए उनके पास चलेंगे लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर मिल रही है जो सबसे पहले अपने दर्शकों को बता देते हैं और बड़ का रहने वाला जवान जो की बेहोश हो गया श्री नगर के राच्किया इंटर कॉलेज बूत का ये मामला बताया जा रहा है तो देखिए लगातार हीट वेव की बज़र से लोगों को भी दिक्कत हो रही है लेकिन इस बीच निजजटीन और हमारे सयोगी भी जैसा की कह रह सरवेश क्या कौशांबी में भी इतनी ही जादा गर्मी है क्योंकि यहां उतरप्रदेश के कई जिले जहां पर अलर्ट भी जारी किया है क्या यहां पर भी वोटर में दिख रहा है गर्मी का असर या फिर उत्साहित हैं काफे मद्दा था देखें निश्चित तोर पर कौसांबी में भी गर्मी पड़ रही है तापमान का पारा 44-45 डिग्री पहुँच गया है और दोपार के वक्त आप देखें यह पिंक बूत है मन्यनपूर मुख्याले में इस बूत पर अब मद्दाताओं की संख्या बिलकुल कम हो गई है सु मद्दाता जरूर है कि जो इस गर्मी के बाजूद तब्ति गर्मी पे भी निकले हैं अपना वोट कास्किया है अपने मता धिकार्यत का प्रयोक है बया आपने वोट देदिया फिंगर दिखाईये क्या नम है आपका और इतनी गर्मी के बावजूद आप आप आए हैं इसके बावजूद आप निकली हैं यहां पर वोट किया है क्या मुद्दे हैं लोगतंत्र के लिए आप आई हैं यह अच्छी पहल है कुछ बोलिए नहीं बोलना चाहती है आप ने भी वोट कर दिया मैं फिंगर दिखाईए वोट कर दिया गर्मी काफी है कितनी परिशानी हो रही है सबसे बड़ी बात है कि इस समय एक बार मद्दाताओं की संख्या कम हुई है बूतों पर सन्नाटा पस रहे माना जा रहा है कि चार बजने के बाद जब थोड़ा सा धूब कम होगी गर्मी की तपिश कम होगी तो एक बार फिर से लोग निकलेंगे शाम छे बजे तक मद्दातों से यही अपील कर रहा है कि लोकतंत्र में उन्हें मताधिकार का जो अधिकार मिला है उसका प्रियोग करें अपने लिए एक अच्छी सरकार चुने जब आप अच्छी सरकार चुनते हैं अपने लिए मद्दान करते हैं तब ही आपको राइट है कि आप ये कहें कि सरकार अच्छा काम कर रही है या खराब कर रही है आप शिकायत करने के भागिदार बनते हैं ये आप कर सकते हैं तो न्यूजेटीन भी आपसे बार बार अपील कर रहा है कि आप निकले और अपना वोट जरूर कास्ट करें जी बिल्कुल तो न्यूजेतीन भी लगातार आपसे यही अपील कर रहा है कि अपने घरों से बाहर निकलिए अपना वोट कास कीचे अच्छा अमित जैसा कि अभी हम बात भी कर रहे थे कि जवान बेहोश भी हो गया गर्मी की वज़े से और बहुत जादा परशानी लोगों को भी जाहिद तोर पर आ रही होगी लेकिन क्योंकि आप बता रहे हैं कि मद्दाता काफी उत्साहित भी है और मद्दाता पहुँच भी रहे हैं जैसे कि मद्दाता नहीं पहुच पाते गर्मी की वज़े से कई बार तो क्या उससे भी वोटिंग परसेंटेज प्रभावित होता है अमित देखे शीनम जी वोटिंग प्रभावित गर्मी से होती है नहीं होती है हीट वेव कितनी है नहीं है इन सब के बीच ये देखे दो वोटास इन्होंने अपना पूरा डखाए ये गमच्छा लगाए है है पूरा और हमने क्योंकि रिक्वेस्ट की अटाएं गर्मी कितनी पढ़ रही है वोट डाला सी हाई दिखा दिए बेहन जी आप भी आप भी जाने जालेंगे और बाकी लोग आए कि नहीं आपके साथ के आएंगे सब आएंगे गर्मी के वैसे नहीं आ रहे हैं थंडग में देंकि शीनम जी यह सीधा प्रमान है कि थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम आएके वोट डालेंगे वोट के प्रती लोग अपने अवेर हैं और जाया प्लीज आप समझ सकते ही क्योंकि देखे जिस तरह मेरे सायोगी भी सर्वेश बता रहे थे 45 अभी हम लोग भी खुद प्रेचर ऐसे में स्टाफ को देखिए कैसे जो लोग ये अलेक्शन को कंड़ेक्ट कराते हैं टीम कंड़ेक्ट कराती है कैसे ये लोग यहां बैठे हैं पूरी धूप में और अगर अंदर रूम की बात की जा तो अभी सिर्फ 4-5 लोग और 2-3-3-4-4 करते पिछले आदे के अंदर 22 से 24 लोग आ चुके हैं जैसा कि मैंने पूर में आपको बताया कि लगबग इस सेंटर पर 50% के आसप वोट कास्ट हो चुका है सुबह मैकसिम था ऐसा जो लोगों का यहां कहना है कि पूर में भी यह सेंटर बना था 2019 में जब यह सेंटर बना था तो इस सेंटर पर जो मैकसिमम पॉलिंग गई थी और अभी की बात की जाए तो आपने वोट कास्ट कर दिया आई यह प्लीज चाहिए दर आइए देखे शीनम यह भी देखे जागरूप वोटरों के लिए हम निउस 18 बार बार इनको सलाम कर रहा है इनको धन्यवाद दे रहा है आपने वोट करें के लावए गर्मी ना बताना गर्मी तो मुद्दा नहीं और और कंनों मुद्दा नहीं है आप पताना है जली ठीक, देखे शीनम इतनी गर्मी में लोग निकल के आए दोनों हजबन-वाइव उसने का यह हमारी में 9 कास्त करें क्यूंकि वोट हमारा अधिकार है यह ब करने के मैंने जैसे आपको पहले बता है दो एक दो तीन ऐसे करते चले आ रहे क्योंकि यहां आसपास के ग्रामी नाचलों के लोग भी है कुछ अलग-अलग कॉलोनीज के जैसा जैसको समय मिल रहा है वैसे में आप देखे जिस धूप पे इसना हम खड़े हैं कि एक मिनट की दूप इस पर बरदाश नहीं हो सकती है इतना इसना हीट वेफ चल रहा है और ऐसे में ये वोटर जो आ रहे हैं इसे नेट्वर्क एटीम न्यूज एटीम के जो करोड़ दर्शक हमें हमें देख रहे हैं उनसे हम बार-बार अपील करेंगे निकलें अपना वोट कास करें आपको तस्वीर अगर बदलनी है अगर आपको सोच बदलनी है या आपको आलोचना भी करनी है तो उसके लिए भी आपको वोट कास करना पड़ेगा क्योंकि आपके मन मताबिक सांसद आपके मन मताबिक सरकार तब ही बन सकती है जब आप वोट कास करें ना कि टीवी के साम खड़े रहकर बहुत घर्मी लग रही थी लेकिन वो दस पंद्रा बीस मिनिट की गर्मी और यह सब तकलीफ है बरदाश कीजे और वोट कीजे और कृपा करके वोट के दिन आप छुटी पे मचले जाएए वोट करिये क्योंकि यह आपका बर्थ राइट है वोट करना एक सरक कार बनाना डेमोक्रेटिक कंट्री में हैं आप तो उस वोट को आप एक्सेसाइज करिये दो हजा चोबिस का जचुना है उसके पार्श्व भूमी है आप क्योंकि रामायन से जुड़ी है राम मंदिर भी बन गया है तो आप कैसा दिखती है लोगों में क्या एक मांग होग है और वो आगे जाके जो विकास रहेगा वो थाउसंद्स ओफ यहर्स के लिए इस्टाबलिश्ट होगा और मुझे बहुत विश्वास है उनकी बातों पर क्योंकि जो करते हैं वो कर वो बोलते वो करके दिखाते हैं हर जगा पे जहां जहां उन्होंने कहा है कि यह होगा उन्होंने किया है, चाहे वो रोड्स हो, ब्रिजिस हो, ट्रेंज हो, राम मंदिर हो, तो अगर आप विकास चाहते हैं, अपने,